भारत और चीन समेट दुनिया के कई देशों की अर्थ विवस्ता इस समय मंदी की चपेट में हैं अमेरिका और चीन के बीच चल रहे व्यपार टक्राव के कारण दुनिया के कई देशों पर भी इसका सर दिख रहा है और अब सयंक्त राष्ट पर भी इसकी चाया पड़ गई है दुनिया में शांती और एक जुटता की कोशिश करने वाला सबसे बड़ा मंच आर्थिक संकट का सामना कर रहा है हालात ये हो गए है कि यूएन का खसाना खाली होने वाला है और कहीं से मदद मिलती नहीं दिख रही है यूएन के सामने क्यों आई ये स्थिती देखिये हमारी रिपोर्ट यूएन महासचीव अंटोनियो गुटरेस काफी परिशान है उन्हें समझ नहीं आ रहा कि यूएन को इस परिशानी से कैसे निकाना चाए ये परिशानी दुनिया में बढ़ते टकराफ की समस्या को लेकर नहीं है बलकि परिशानी है यूएन के खाली होते खसाने की हालात इतने बिगड़ चुके हैं कि यूएन में काम करने वाले 37,000 कर्मचारियों को अगले महावेतन मिल पाएगा भी या नहीं ये भी पता नहीं और जितनी रकदी यूएन के पास है वो इस महीने के अंतर दक पूरी तरह समात हो जाएगी इसके बाद यूएन के कामकाश तो छोड़िये यहां काम करने वाले लोगों को वेतन भत्ते मिलने पर भी संकट खड़ा होने वाला है इस संकट को लेकर गुटरेस ने कहा कि यूएन के सदस्य देशों ने 2019 के लिए जरूरी हमारे नियमित बजट का केवल 70% ही बुक्तान किया है जिस कारण ये स्थिती पैदा हुई उन्होंने यूएन के सदस्य देशों से इस साल की शुरुवात में योगदान राशी बढ़ाने को कहा था लेकिन सभी सदस्य देशों ने इस से मना कर दिया वोटरेस ने कहा कि स्थिती विगरती वित्यस्थिती के लिए ये देश ही जिमिदार है स्थिती राश्ट का बजट 2018-19 के लिए करीब 5.4 अरब डॉलर था इसमें अमेरिका का योगदान 22 प्रतिशद रहा है यूएन के इस बजट में इसमें शांती स्थापना से जुड़े कारियों के लिए होने वाला खर्च भी शामिल नहीं है ऐसे में अगर यूएन में आर् स्थास।